Good morning, dear students. Under the Unification of Italy, we shall continue with the topic. इससे पहले हमने पढ़ा था कि इटली के एकीकरण में कौन सी महत्वपूर्ण बाधाएँ थी, चुनौतियाँ थी और साथ में कौन से ऐसे महत्वपूर्ण सहायक तत्व थे जो कि इटली के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका जिन्होंने निभाई थी। आज हम इटली के यूनिफिकेशन की जो विभिन्न स्टेजेस हैं, विभिन्न चरण हैं, उसके विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। कौन कौन से ऐसे महत्वपूर्ण चरण थे जिनके तहत इटली का एकीकरण हुआ, इसमें आप थोड़ा सा यहाँ पर नज़र दौड़ा सकते हैं। जो फर्स्ट स्टेज है, प्रथम चरण जिसको आप कह सकते हैं, जिसमें कि आरंभिक प्रयास किए गए थे 1810 से अठारह ईस्वी के मध्य जो है वो चरण रहा था। दूसरा जो चरण है 1850 से 1860 के मध्य काबूर के अधीन शक्तिशाली पिडमोंट राज्य का उदय हुआ था। तीसरा जो चरण है वो 1860 से 1861 के मध्य रहा, जिसमें कि ऑस्ट्रिया से संघर्ष प्रारंभ हुआ और मध्य राज्य जो वो इटली में मिलाए गए थे। चौथा जो चरण है वो अठारह सौ इकसठ से अठारह सौ छियासठ ईस्वी के मध्य, जिसमें कि ऑस्ट्रिया और पर्शिया का युद्ध हुआ और वेनेशिया की जो प्राप्ति है वो इटली को हुई थी। पांचवा जो चरण है 1860 से सॉरी 1866 से 1870 ईस्वी तक मान सकते हैं, जिसमें कि फ्रैंको पर्शियन युद्ध हुआ और अंततः रोम की प्राप्ति के साथ ही इटली का एकीकरण पूरा हुआ था। तो ये पांच चरण हैं इटली के एकीकरण की। लेकिन इन आरंभिक चरणों से शुरू करने से पहले आप इटली की जो तत्कालीन भौगोलिक स्थिति थी या इटली का जो तत्कालीन विभाजन था वो किस प्रकार था, ये इस मैप के माध्यम से हम पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। आप ये देखिए, इटली को मैंने शुरू में ही कहा था, इटली एक पेनिनसुलर कंट्री है, प्रायद्वीपीय देश है और यहाँ जो किंगडम ऑफ सार्डिना है, ये किंगडम ऑफ सार्डिना था, ये भी किंगडम ऑफ सार्डिना था। अर्थात इटली के जो पश्चिमी भाग है, पश्चिमी भाग पर सार्डिना का जो है वो प्रभुत्व स्थापित था। जो वेनेशिया है और वेनेशिया के साथ साथ जो ये सिसिली है, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, ये ऐसी टेरिटोरियल जो व्यवस्था थी जो कि 1860 और 1870 के मध्य में प्राप्त की गई थी। अर्थात ये ऐसे प्लेस थे जो कि ऑस्ट्रिया के साथ युद्ध करने के पश्चात प्राप्त किए गए थे या फ्रांस के साथ युद्ध करने के पश्चात जो है प्राप्त किए गए थे, तो ये बाद में मिलाए गए थे। इसी तरह से लोम्बार्डी है, टस्कनी है, परमा है, मेडोना है, ठीक है, ये मध्य इटली का भाग था, जिसे कि पापल स्टेट्स आप कह सकते हैं, जिनके ऊपर जो है वो पोप राज्य का जो है महत्वपूर्ण प्रभाव रहा था। ये किंगडम ऑफ टू सिसिलीज हैं, ये आप ये देख रहे हैं यहाँ पर जो लिखा है किंगडम ऑफ टू सिसिलीज, ये महत्वपूर्ण यहाँ पर पोर्शन दिखाया गया है। इससे हम ये जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि किस प्रकार जो है वो तत्कालीन इटली विखंडित थी। इसके एक तरफ एड्रियाटिक सी था, दूसरी तरफ जो है वो आप यहाँ देखें टायरेनियन सी है और मेडिटेरियन सी इसके बिल्कुल साउथ में है। अर्थात ये महत्वपूर्ण भौगोलिक विवरण जो है वो इटली का था, इसलिए ये चुनौती से भरा हुआ इसका एकीकरण था। इस एकीकरण को करने के लिए इटली को कई बाधाओं को पार करना था। अब बात करते हैं प्रथम चरण की, जो फर्स्ट स्टेज हमारे पास है इटली के एकीकरण की, जिसमें कि हमने ये आरंभिक प्रयासों के रूप में आपके समक्ष उल्लेखित किया है। ये इनिशियल एफर्ट्स थे। सबसे पहले कार्बनरी जो रिवोल्ट था, कार्बनरी एक संस्था थी, गुप्त संस्था जिसकी स्थापना 1810 में इटली में की गई थी और तत्कालीन जो इतिहासकार हैं उन्होंने लिखा है, जिनमें कि ग्रांट और टेम्परले का नाम उल्लेखनीय है। Secret societies, chief among them was that of the Carbonari, were formed everywhere to work for the union of Italy. अर्थात जितनी भी गुप्त संस्थाएँ थी, चाहे वो यंग इटली था या कार्बनरी थी, उनमें से कार्बनरी एक महत्वपूर्ण संस्था थी। और जब पिडमोंट और नेपल्स में रिवोल्ट हुए थे तो कार्बनरी संस्थाओं की उसमें बहुत महत्वपूर्ण भूमिका रही थी। साथ में जो पिडमोंट के शासक थे विक्टर एमेनुअल और नेपल्स के जो तत्कालीन शासक थे फर्डिनेंड, उनको जो है वो उदारता का व्यवहार करना पड़ा था विद्रोहियों के साथ। लेकिन जो ऑस्ट्रिया के चांसलर थे मैटरनिख, उसकी प्रतिक्रियावादी नीति के परिणाम स्वरूप कार्बनरी के इन विद्रोह को दबा दिया गया था। अर्थात फर्डिनेंड और विक्टर एमेनुअल के ऊपर भी मैटरनिक ने प्रभाव या दबाव बना करके विद्रोही को कुचलना प्रारंभ किया था, इसलिए उन्हें हालाँकि सफलता प्राप्त नहीं हुई थी। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि आरंभिक रूप से उन्होंने राष्ट्रीय भावना या उदार प्रशासन या लोकतांत्रिक और गणतंत्रीय प्रशासन प्रणाली को स्थापित करने के प्रयास प्रारंभ किए थे। नेक्स्ट है फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑफ 1830। 1830 की जो फ्रांस की क्रांति हुई थी, उस से प्रभावित होकर के इटली के जो राज्य थे, मैडोना है, परमा है, वहाँ पर भी विद्रोह हुए और वहाँ के जो शासक थे उनको अपना राज्य त्यागना पड़ा था। लेकिन मेटरनिख की जो प्रतिक्रियावादी नीति तत्कालीन समय में संपूर्ण यूरोप के अंदर जो है वो लोकप्रिय थी, उसके परिणाम स्वरूप इस विद्रोह को भी कुचल दिया और मैडोना और परमा पर भी जो पौराणिक वंश है या वंशानुगत जिनका राज्य था उन्हें पुनः स्थापित कर दिया। अर्थात इसका भी जो दूरगामी परिणाम नहीं रहा, दूरगामी प्रभाव जो है वो नहीं रहा। नेक्स्ट हमारे पास अगला है rise of Mazzini and his efforts. जो जोसेफ मैजिनी था वो इटली का देशभक्त होने के साथ साथ इटली में गणतंत्रीय लोकतंत्रीय प्रणाली को स्थापित करने का पक्षधर था। जब पिडमोंट में विद्रोह हुए थे तो उसने उसमें भाग लिया था, परिणाम स्वरूप उसे देश से निष्कासित किया गया था और निष्कासित करने के पश्चात वो फ्रांस चला गया था। फ्रांस के अंदर उसने 1831 में एक गुप्त संस्था स्थापित की थी जिसे यंग इटली के नाम से जाना गया था। फ्रांस के जो मार्सलरीज शहर था वहाँ पर 1831 में इस संस्था की स्थापना की गई थी। इस संस्था को बाद में भगवान, जनता और इटली का दर्जा प्रदान किया गया था। लेकिन मैजनी के जो प्रयास थे उनको भी मेटरनिख ने अपने जो प्रतिक्रियावादी नीति है, दमनकारी नीति है, उस चक्र से उस प्रया, उन प्रयासों को भी समाप्त कर दिया। लेकिन मैजिनी ने राष्ट्रवाद की भावना को इटली में विकसित करने के साथ साथ और तीव्र गति से प्रसारित करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट है फ्रेंच रेवोल्यूशन ऑफ 1848। 1848 की जो फ्रांस की क्रांति थी और उस फ्रांस की क्रांति इतनी तीव्र गति से इटली के ऊपर प्रभावित रही कि ऑस्ट्रिया के चांसलर मेटरनिख को भी गद्दी त्याग करके इंग्लैंड भागना पड़ा था। लोम्बार्डी है और वेनेशिया है, इन प्रदेशों में भी विद्रोह हुए। विद्रोह होने के साथ साथ वहाँ के जो शासक थे उन्हें भी गद्दी त्यागनी पड़ी और एल्बर्ट के नेतृत्व में, जो चार्ल्स एल्बर्ट था उसके नेतृत्व में लोम्बार्डी पर जो है वो आक्रमण किया गया था और ऑस्ट्रेलियन सेना को जो है वो गैटो नामक स्थान पर पराजित किया गया था। जो पापल स्टेट्स हैं टस्कनी है, नेपल्स के जो स्टेट्स थे वहाँ पर भी विशेष करके विद्रोह हुए थे और उन्होंने चार्ल्स एल्बर्ट को ये प्रॉमिस किया था कि जब वो विद्रोह करेंगे तो उनका सहयोग करेंगे, लेकिन ऑस्ट्रिया के भय के कारण वो ऐसा नहीं कर पाए थे और अंततः चार्ल्स एल्बर्ट को ऑस्ट्रिया के साथ संधि करनी पड़ी, अर्थात उसके जो आरंभिक प्रयास है वो निष्फल सिद्ध हुए। लेकिन यहाँ पर जो लोगों के अंदर राष्ट्रीयता भावना है, एकीकरण की जो भावना है, उसको जागृत करने के साथ साथ संगठित और सुदृढ़ करने में भी चार्ल्स एल्बर्ट ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। ये 1848 की फ्रांस की क्रांति के परिणाम स्वरूप या प्रभाव स्वरूप ही ऐसा हुआ था। नेक्स्ट है return of Mazzini. Joseph Mazzini जिसे कि निष्कासित किया गया था, अब वो वापस रोम पहुँच चुका था और 1848 में मैजिनी ने इटली में हो रहे विद्रोह का नेतृत्व अपने हाथों में लिया। फरवरी अठारह सौ उनचास ईस्वी में उसने जो पापल स्टेट्स थे, पोप के राज्य थे, उनको अपने अधीन करने में सफलता प्राप्त की थी और पोप को गैटो नामक स्थान पर जाकर के जो शरण लेनी पड़ी थी। मैजिनी को राष्ट्रपति घोषित किया गया था, लेकिन फ्रांस के जो तत्कालीन शासक थे नेपोलियन तृतीय, उसने पोप की अनुशंसा पर सेना भेज करके इटली में हो रहे विद्रोह को समाप्त किया और मैजिनी को वापस इंग्लैंड जो है वो भागना पड़ा था। मैजिनी जो है वो हम ये कह सकते हैं कि देश से निष्कासित उसको होना पड़ा था और पुनः इटली के अंदर जो रूढ़िवादी व्यवस्था थी, इटली के अंदर जो छोटे-छोटे शासक थे, वंशानुगत शासक थे, उन्हें स्थापित करने में जो है वो पोप ने अनुशंसा ली थी या पोप ने जो है विशेष रूप से सहायता फ्रांस से ली थी, नेपोलियन तृतीय शासक थे, इसलिए यह प्रयास ही सफल नहीं हो पाए थे। नेक्स्ट है Charles Albert's defeat. Charles Albert जो कि पिडमोंट के शासक थे और इटालियन की यह इच्छा थी कि वो उसके नेतृत्व में इटली का एकीकरण जो है वो पूरा करें और उसने ऑस्ट्रिया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा भी कर दी गई थी, लेकिन नोवारा नामक स्थान पर जो है वो उसे पराजित किया गया था और उसके स्थान पर उसका जो पुत्र था विक्टर एमेनुअल, उसको पिडमोंट का शासक घोषित किया गया था। जो फर्डिनेंड हैं, फर्डिनेंड को भी पुनः स्थापित किया गया था और उसके अधीन जो नेपल्स और सिसिली के प्रदेश है वहाँ पर जो है वो उसके रूल को पुनः स्थापित कर दिया गया था। अगस्त उन्नीस सौ उनचास में वेनेशिया को भी रिकैप्चर कर लिया गया था ऑस्ट्रिया के द्वारा और चार्ल्स एल्बर्ट की पराजय हुई थी। अर्थात जो इटालियन का एक स्वप्न था कि पिडमोंट के शासक चार्ल्स एल्बर्ट के नेतृत्व में इटली का एकीकरण होगा, वह संपूर्ण नहीं हो पाया था।
अब ये जो आरंभिक प्रयास थे, इन आरंभिक प्रयासों से जो तत्कालीन राष्ट्रभक्त थे या विद्रोही थे, क्रांतिकारी थे या जो एकीकरण के लिए प्रयासरत थे, उनके समक्ष वो तीन चीज़ों का महत्वपूर्ण निचोड़ जो वो प्रस्तुत किया गया था। वो तीन चीज़ें समझ चुके थे। पहली बात तो ये थी कि जो पोप है, पोप के अधीन इटली का यूनिफिकेशन संभव नहीं हो सकता था, अर्थात पोप के राज्य को जब तक इटली में सम्मिलित नहीं किया जाता तब तक इटली का एकीकरण संभव नहीं था। दूसरी बात है कि केवल लोकतांत्रिक जो सरकारें स्थापित करने से किसी प्रकार का लाभ नहीं होने वाला है जब तक उन लोकतांत्रिक या रिपब्लिकन जो गवर्नमेंट्स थी, जब तक उनके पास एक शक्तिशाली सेना ना हो, अर्थात इटली को एक शक्तिशाली सेना रखना अनिवार्य हो गया था और उस सेना के आधार पर ही जो विखंडित राज्य थे उनको एकीकृत किया जा सकता था। तीसरा जो महत्वपूर्ण निचोड़ इन्होंने निकाला था वो ये था कि इटली का एकीकरण या तो सार्डिना के नेतृत्व में पूरा किया जा सकता है या पिडमोंट के नेतृत्व में पूरा किया जा सकता है। ये इस चीज़ के कंक्लूजन पर पहुँचे थे। So this is enough for the day. आपके लिए जो असाइनमेंट्स आज की हैं वो है इटली के एकीकरण के आरंभिक प्रयासों का संक्षिप्त वर्णन कीजिए, संक्षिप्त उल्लेख कीजिए, लगभग 200 या वर्ड्स के अंदर, 300 वर्ड्स के अंदर जो पॉइंट्स मैंने आपको एक्सप्लेन किए आरंभिक स्टेज के, उनको आपने अपने लैंग्वेज में एलोबरेट करना है। So this is all about this first stage. Have a good time, have a wonderful time. Thank you very much.